हेलो दोस्तों, welcome back to the channel Srishti study point. और आज हम बात करेंगे आर ओ ए आर ओ की vacamcy को लेकर कि vacamcy कब तक आएंगी और उनका जो समकक्ष अर्हता का इश्यू था वो सॉल्व हुआ या नहीं हुआ। क्योंकि आर ओ एआरओ की vacamcy आपको पता है कि कब आई थी, 2021 में आई थी और 22 में भी नहीं आई, 23 में भी अभी समझ लीजिए आधा 23 निकल गया है, लेकिन vacamcy आने के अभी कोई आसार नज़र नहीं आ रहे हैं। लेकिन इस लेटर के बाद आपको खुद ही लगने लगेगा कि vacamcy बहुत जल्द आने वाली है, क्योंकि समकक्ष अर्हता का जो इशू है इसमें काफ़ी हद तक सॉल्व हो गया है। इस पूरे लेटर को मैं यहाँ पर आपको अब इसका पूरा जो निचोड़ है वो बताने की कोशिश करूँगी। वीडियो में बने रहिएगा दोस्तों, वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कीजिएगा। ये देखिए 19 तारीख का लेटर है, 19 जुलाई का, और माननीय उच्च न्यायालय के आदेश पर ये पूरा लेटर बना है। आपको दिख रहा है कि अपर मुख्य सचिव जो हैं उत्तर प्रदेश शासन, आ, उनके द्वारा डॉक्टर देवेंद्र चतुर चतुर्वेदी जी हैं, ठीक है। तो ये पूरा यहाँ पे जो प्रेषक हैं ये वो हैं, ठीक है, जिन्होंने प्रेषक प्रेषित किया है और किस किस को भेजा है, तो ये यहाँ पर 3 लोगों को ये लेटर इन्होंने भेजा है। तो यहाँ पर पूरा ये दिया हुआ है। देखिए इम्पोर्टेंट बात यहाँ पर है, जो विषय है वो भारत में विधि द्वारा स्थापित विश्वविद्यालय की स्नातक उपाधि के समकक्ष अर्हता के संबंध में, क्योंकि आपने देखा जब भी कभी विज्ञापन कोई निकलता है तो उसमें क्या होता है, लिखा होता है कि विधि द्वारा आपने स्नातक किसी भी विधि द्वारा स्थापित विश्वविद्यालय से स्नातक किया हो या उसके समकक्ष आपकी कोई अर्हता रही हो। तो समकक्ष अर्हता का ही यहाँ पर प्रॉब्लम थी आरओ एआरओ की vacamcy ना आने के लिए कि कौन सी समकक्ष अर्हता क्या होनी चाहिए उसको लेकर। तो यहाँ पर पूरा क्लियर कर दिया है। अब देखिए पूरा लिखा है कि कृपया कार, कार्मिक अनुभाग 2 के कार्यालय ज्ञाप जो होते हैं, संख्या पूरी लिखी है, दिनांक 7 अक्टूबर 2021 को देखिए, का संदर्भ ग्रहण कर, करने का कष्ट करें, जिसके माध्यम से रिट याचिका संख्या रिट पड़ी थी, किसने डाली थी यहाँ पर नाम लिखा है, 80 और एक इक्यासी लोगों की थी। उत्तर प्रदेश राज्य में माननीय उच्च न्यायालय इलाहाबाद के आदेश दिनांक 17 सितंबर 2021 के अनुपालन में भर्ती के नियमों में विहित अर्हता, विहित माने जो इम्पोर्टेंट या जो मुख्य अर्हता होती है उसके बारे में बात हो रही है, के साथ साथ मतलब स्नातक कह दिया हमने मुख्य अर्हता और फिर कह दिया कि उसके समकक्ष भी हो, ऐसे आता है स्लैश करके, है ना, तो ये है। तो स्नातक जो है वो विहित में आ गई। समकक्ष अर्हता के संबंध में निम्नवत आदेश निर्गत किए गए हैं, ठीक है। अब यहाँ पर ये पूरा मैं आपको पढ़ के सुना रही हूँ, वैस, वैसे आपको अपने आप ही समझ में आने लगेगा जैसे ही आपको ये पूरा होता चलेगा। जहाँ कहीं भी भर्ती के नियमों में विहित अर्हता के साथ, ठीक है, साथ साथ समकक्ष अर्हता का उल्लेख हो, वहाँ चयन प्रक्रिया प्रारंभ पूर्व ही चयन प्रक्रिया जब प्रारंभ होगी उससे पूर्व ही समकक्ष अर्हता स्पष्ट रूप से निर्धारित करने के उपरांत ही चयन हेतु अधियाचन चयनकर्ता अधिकरणों को प्रेषित किया जाए। यानी कि समकक्ष अर्हता जो है, कोई भी फॉर्म भरा जाए उससे पहले ही क्लियर कर दी जाए कि समकक्ष अर्हता कौन सी है, ऐसा नहीं बाद में उसका इशू ना बने, ठीक है। इसमें ये बात कही जा रही है। चयनकर्ता अधिकरणों यथा उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग, यूपीपीसीएस की बात हो रही है, उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग, यूपी ट्रिपल एस सी की बात हो रही है, लखनऊ और विभिन्न बोर्डों आदि बोर्ड आदि भी पद विज्ञा विज्ञापित करने से पूर्व समकक्ष अर्हता का निर्धारण कराते हुए विज्ञापन में उसका स्पष्ट उल्लेख सुनिश्चित करें। इसीलिए तो आर ओ ए आर ओ की वैकेंसी नहीं आ रही है, क्योंकि आर ओ ए आर ओ में स्पष्ट उल्लेख है ही नहीं समकक्ष अर्हता को लेकर, इसलिए इसका इशू बना था, ठीक है। अब दूसरा पॉइंट इसका लिखा है, उक्त कार्यालय ज्ञाप दिनांक सात अक्टूबर दो हज़ार इक्कीस के प्रावधानों के दृष्टिगत कतिपय विभागों द्वारा ये अवगत कराया गया है कि नियमावली में विहित समकक्ष अर्हता के आधार पर प्रेषित अधियाचनों को लोक सेवा आयोग के द्वारा समकक्ष अर्हता को स्पष्ट किए जाने के अनुरोध अनुरोध के साथ वापस किया जा रहा है। क्योंकि जहाँ भी वैकेंसी के लिए कोई बात हो रही है तो वहाँ पे क्या हो रहा है कि समकक्ष अर्हता को क्लियर किया जाए तभी वो अधियाचन निकलेगा होगा, तभी वैकेंसी आएंगी। इसलिए जितने भी अधियाचन आ रहे हैं उन्हें वापस कर दिया जा रहा है। तो इसीलिए क्या हो रहा है, जो रिक्त पद हैं उन पे भर्ती भी नहीं हो पा रही है, भर्ती भी जो है उनमें विलंब हो रहा है जब समकक्ष अर्हता क्लियर नहीं हो रही। तो इसीलिए फिर अब ये समकक्ष अर्हता जो है वो क्लियर की गई है। तो यहाँ पे लिखा है उपर्युक्त समस्या का, जो ऊपर समस्या दी है कि समकक्ष अर्हता आखिर रहेगी क्या, आपने मान लो ग्रेजुएशन लिख दिया, स्लैश लगा के समकक्ष अर्हता लिख दिया या लगा के, तो कौन सी समकक्ष, उसके निराकरण के लिए सम्यक विचारोपरांत निम्नवत निर्णय लिए हैं उन्होंने। तो निर्णय क्या क्या लिए हैं देखिए, नंबर एक, ऐसे प्रकरणों में जहां तकनीकी प्रकृति के पद किसी विभाग की सेवा नियमावली में विद्यमान है, यानी कि टेक्निकल पोस्ट आपके लिए अगर कोई लेनी है या उसके लिए वैकेंसी निकालनी है तो उसके लिए सामान्य स्नातक की अर्हता के स्थान पर आपको विशिष्ट अर्हता या उसके समकक्ष अर्हता या किसी विशिष्ट शाखा या उप शाखा में स्नातक या उसके समकक्ष संगत नियमावली में निर्धारित की गई है, वहाँ विहित अर्हता के समकक्ष अर्हता का निर्धारण संबंधित विभाग के द्वारा किया जाएगा। मान लीजिए आपको इलेक्ट्रॉनिक्स से रिलेटेड कोई वैकेंसी आपने निकाल ली, ठीक है, अब एग्जाम्पल दे रही हूँ, आपने दे दिया कि आप ग्रेजुएशन किए हों, ठीक है, यानी कि यू वो आपने क्या किया हो, यूजी किया हो, यूजी अंडर ग्रेजुएट जो होता है वो आपने कर रखा है। अब आपने जब ग्रेजुएशन कर लिया, अब ग्रेजुएशन में वो मांगेंगे कि आप पे इलेक्ट्रॉनिक्स होना चाहिए, है ना, वो ये कह दें, या आपने बीटेक किया हो, है ना। इस तरह से ये अर्हता विभाग रख सकता है कि हमारे यहाँ भाई टेक्निकल उसकी ज़रूरत है, पद है, तो हम केवल जो सामान्य अर्हता वो नहीं रखेंगे, हमारी अर्हता जो है अलग होगी। तो जो विभाग है वो ही निर्धारित करेगा विहित अर्हता के जो समकक्ष अर्हता होगी वो। विहित अर्हता पता होगी ये विहित अर्हता है, समकक्ष अर्हता में वो लिखेगा कि इसके साथ साथ आपके साथ ये होना चाहिए, ठीक है।
मतलब अगर आप ग्रेजुएशन इलेक्ट्रॉनिक्स से नहीं है, ठीक है, इसको मैं समझा रही हूँ आपको, तो आप क्या किए हों, बीटेक किए हों केवल, है ना, बी मतलब जैसे बहुत से लग बच्चे बीएससी कर लेते हैं ना इलेक्ट्रॉनिक्स से, तो ये भी हो जाएगा, समकक्ष में बीटेक कर देंगे वो, या बीटेक पहले कर देंगे और समकक्ष में बी बीएससी इलेक्ट्रॉनिक कर देंगे, तो वो अपने हिसाब से कर लेंगे, है ना। उन्होंने कह दिया बीटेक है, विहित तो बीटेक है, लेकिन समकक्ष में उन्होंने कह दिया बीएससी इलेक्ट्रॉनिक्स भी चल जाएगा। तो ये आप कॉमन इसको लगाइए कि वो अपने हिसाब से करेंगे। फिर यहाँ पे कह रहे हैं दूसरे में उक्त बिंदु संख्या एक, इसके बारे में बात हो रही है के आच्छादित प्रकरणों को छोड़कर, इसको छोड़ दीजिए, ये विभाग का काम हो गया कि वो अपनी समकक्ष अर्हता क्या रखेंगे, ठीक है, छोड़कर जिस किसी विभाग की नियमावली में अर्हता सामान्य स्नातक है, केवल बीए, बीएससी या बीकॉम, ठीक है, सिंपल जो स्नातक हम लोग करते हैं वो, और उसके समकक्ष अर्हता निर्धारित की गई है, ये लिखने के बाद उन्होंने कह दिया इसके समकक्ष अर्हता हो आपको कि आप बीएससी करें हुए करें हो, यानी कि मान लीजिए आप जो है उन्होंने कह दिया कि आपने साइंस ग्रुप से बीएससी किया हो, जेडवीसी से कह दें या मैथ्स से, उसके साथ स्लैश लगा दें कि कोई इसके समकक्ष अर्हता हो, ये सिंपल ही तो हो गए ग्रेजुएशन तीनों। तो उसके लिए इन्होंने अपने नियम यहाँ पर बता रहे हैं, पूरे नियम क्या बता रहे हैं वो यहाँ पे देखिएगा। केंद्र या किसी राज्य सरकार द्वारा विधि द्वारा स्थापित किसी विश्वविद्यालय या डीम्ड विश्वविद्यालय या संस्थान द्वारा अध्ययन की किसी शाखा में यदि स्नातक की उपाधि प्रदान की गई है तो उक्त समस्त उपाधियां स्नातक के रूप में ही मानी जाएंगी। आपने किसी यूनिवर्सिटी से, डीम्ड यूनिवर्सिटी से या किसी और संस्थान से आपने स्नातक की उपाधि ली है किसी और शाखा में, किसी भी शाखा में, तो वो स्नातक के रूप में मानी जाएगी। चाहे आपने बीएससी जेडबीसी से की है, चाहे बीएससी आपने पीसी पीसीएम से की है, चाहे बीएससी में आपने जेडवीसी के साथ एक सब्जेक्ट हटा के बच्चा क्या करता है बायोटेक ले लेता है, तो इस तरह से किया है, तो वो सब ग्रेजुएशन में माने जाएंगे, ये यहाँ पर वो कह रहे हैं, ठीक है। इसके साथ मानव संसाधन विकास मंत्रालय, शिक्षा मंत्रालय जिसे कहा जाता है अब, भारत सरकार द्वारा मान्यता प्राप्त विभिन्न व्यावसायिक निकायों या संस्थानों द्वारा संचालित तकनीकी पाठ्यक्रमों में प्रदान की गई स्नातक स्तर की उपाधियां मानव संसाधन विकास मंत्रालय तथा अखिल भारतीय तकनीकी शिक्षा परिषद द्वारा समय समय पर निर्गत दिशा निर्देशों के अधीन स्नातक के समकक्ष ही इन्हें भी माना जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे टेक्न टेक्निकल वाली भी सब मान ली, मान लीजिए आप बीटेक किए हैं तो आप ग्रेजुएशन में हैं भाई, आप बीसीए किए हैं तो ग्रेजुएशन में हैं, ठीक है, ग्रेजुएशन माना जाएगा। आप बीई किए हुए हैं तो आप ग्रेजुएशन में माने जाएंगे, ठीक है। तो ये चीज़ें हैं कि ग्रेजुएशन में आप माने जाएंगे, बैचलर हैं की डिग्री आप पे है, इस चीज़ को याद रखिएगा। तो जैसे मान लीजिए कहीं पर भी अगर कहा गया किसी भी पोस्ट के लिए कि वहाँ स्नातक चाहिए, समकक्ष अर्हता या जो विहित अर्हता, ठीक है, विहित अर्हता जो थी अगर, तो ये आपकी विहित अर्हता के अंतर्गत आएगा। टेक, आपने किसी टेक्निकल क्षेत्र में भी अगर आपने ग्रेजुएशन किया है, ये यहाँ पे कह रहे हैं, ठीक है।
इसके साथ साथ दिख रहे हैं किसी भी प्रकार के असमंजस की स्थिति में केंद्र सरकार सम, या संबंधित राज्य सरकार या विनियामक निकायों में जैसी भी स्थिति हो, संबंधित आयोगों द्वारा जानकारी ये प्राप्त की जा सकती है कि अंग्रेज की स्नातक किसे माना जाएगा। ठीक है, उपर्युक्त समतुल्यता केवल उत्तर प्रदेश राज्य लोक सेवा आयोग यूपीपी यूपीपीसीएस के बारे में बात हो रही है, यानी कि UPPSC से कहते हैं, अधीनस्थ सेवा चयन आयोग यानी कि जिसे यूपी ट्रिपल एस सी कहते हैं, अन्य भर्ती संस्थानों द्वारा सेवा नियम नियमावलियों में विहित स्नातक और समकक्ष अर्हता के लिए मान्य होगा। तो आप समझ गए, आपने चाहे बीए किया है, चाहे बीएससी किया है, चाहे आपने बीटेक किया है, चाहे आपने बीई किया है, चाहे आपने बीकॉम किया है, सब स्नातक में आएंगे। तो यहाँ पर इन्होंने ये क्लियर कर दिया है। अतः मुझे कहने का निर्देश हुआ है कि भारत में विधि द्वारा स्थापित विश्वविद्यालय की स्नातक की उपाधि के समकक्ष निर्धारित किए जाने हेतु उपर्युक्तानुसार कार्यवाही सुनिश्चित कराने का कष्ट करें। अब आरओ, अब यहाँ पर आरओ एआरओ का, आरओ एआरओ का जो भी यहाँ पर प्रॉब्लम है उसको इस लेटर के द्वारा शॉर्ट आउट कर लिया जाएगा। और फिर वैकेंसी आप देखिएगा, जैसे ही ये शॉर्ट आउट होगा तो वैकेंसी बहुत जल्दी आने की संभावना है, क्योंकि दोस्तों दो हज़ार बाईस, दो हज़ार बाईस में वैकेंसी आई नहीं है, तो 2023 में डेफिनेटली वैकेंसी आएंगी, क्योंकि इतने लंबे टाइम तक कोई भी चीज़ जो है ब्लैंक नहीं छोड़ी जाएगी। और आपको यही पता है कि आरओ के लिए तो सिंपल ग्रेजुएशन चाहिए, है ना, वही स्नातक चाहिए, और एआरओ के लिए ओ लेवल का कंप्यूटर वाला सर्टिफिकेट भी चाहिए, उसका भी पूरा देख लीजिएगा, हो सकता है कि वो हटा दिया जाए, उसके लिए भी सिंपल ग्रेजुएशन कर दिया जाए। तो इस चीज़ को यहाँ पर पूरा दिया हुआ है कि समकक्षता का मतलब इन्होंने क्या कह दिया, टेक्निकल क्षेत्र में विभाग को दे दिया गया कि अगर आपको कोई विशेष क्षेत्र में चाहिए तो आप उसके लिए अर्हता, समकक्ष अर्हता जो है वो अलग टाइप की रख सकते हैं कि हमें भाई बीटेक के साथ बच्चा जो है सिंपल बीएससी वाला नहीं चाहिए, हमें बीएससी प्लस इलेक्ट्रॉनिक चाहिए समकक्ष अर्हता में, है ना। तो ये चीज़ें इसमें आप देख सकते हैं। जबकि क्या है, वैसे अर्हता क्या है, ग्रेजुएशन का मतलब इनने यहाँ पर सबको बता दिया कि सभी जो भी क्षेत्र हैं वो ग्रेजुएशन में आएंगे। तो यहाँ पर काफ़ी कुछ इन्होंने क्लियर कर दिया। अब जो भी वैकेंसी केवल समकक्ष अर्हता के चक्कर में अटकी हुई हैं, कोई भी वैकेंसी हुई, वो वैकेंसी जल्दी से जल्दी देखना नोटिफिकेशन निकालेंगी। और दिमाग में आप रखिए 2024 का इलेक्शन, उससे पहले वैकेंसी अवश्य आएंगी, तैयारी में लगे रहिए दोस्तों। ये नहीं कि नोटिफिकेशन आके फॉर्म भर जाए उसके बाद आप तैयारी करें। तो वीडियो अगर आपको नॉलेजेबल लगी हो, जानकारी वाली लगी हो तो लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। धन्यवाद दोस्तों।